एक छोटा सा टॉपिक है, internal exam है बहुत सारे स्टूडेंट का, रेगुलर कॉलेज वालों का। सर उनका ये पूछना है कि सर आप बता दें, और मैं सभी का आज बताने जा रहा हूँ कि इंटरनल एग्ज़ाम में क्या प्रिपरेशन करना है। और क्योंकि कॉलेज में मैंने पूछा बच्चों से तो बच्चों का कहना है कि सर हमें बस बता दिया कि ये चैप्टर आएंगे, इंपॉर्टेंट नहीं मार्क करवा रहे वो। तो इंटरनल एग्ज़ाम में मैं सभी चैप्टर का अगर बता दूं तो हर कॉलेज का ना अपना अलग अलग चैप्टर दिए जा रहे हैं। किसी कॉलेज में चैप्टर वन टू फोर है, किसी में फाइव सिक्स है। तो मैं सभी चैप्टर में से किस में से क्या क्या इंपॉर्टेंट है internal exam के लिए पढ़ना, जिसमें से सवाल पूछे जाते हैं, वो मैं पूरा बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले हमारा होता है यहाँ पे मैं बात करूंगा जो कि बजटरी कंट्रोल, जो मैक्सिमम प्रोबेबिलिटी है आने की। देखो करना तो आपने सारा ही है, लेकिन जो फोकस रहता है एग्जामिनर का वो मैं यहाँ डिस्कस करूंगा। इसमें से दो पॉइंट मेन है, एक कैश बजट, एक फ्लेक्सिबल बजट। और आपको ना रिकॉर्डेड वाले सेक्शन में पूरा चैप्टर करा रखा है ये, जिनका internal exam है उनके लिए बोल रहा हूं मैं, तो वो ये चैप-, ये टॉपिक करेंगे बजटरी कंट्रोल में से। सर दूसरा क्या है? दूसरा है हमारा स्टैंडर्ड कॉस्टिंग। स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, इसमें से क्या पूछा जा सकता है इंटरनल में? या तो पूछा जा सकता है मटेरियल वेरिएंस, या पूछा जा सकता है लेबर वेरिएंस, या पूछा जा सकता है लेबर वेरिएंस या फिर मटेरियल वेरिएंस। और ये सिर्फ मैं इंटरनल क्या फाइनल में भी इसी तरीके से इंपॉर्टेंट आएगा। उसके बाद है हमारा absorption costing. Absorption costing, marginal and absorption नाम है। इसमें से बनाने को आ सकता है कंपैरिजन आएगा इसमें से, यानी दोनों बनाना आएगा आपको, कॉस्ट शीट बनाना आएगा। कॉस्ट शीट बनाते हैं बेसिकली इसमें। तो सर कॉस्ट शीट कैसे बनाना है? दोनों तरीके से, आपको मार्जिनल के हिसाब से और वेरिएबल के हिसाब से, एब्जॉर्प्शन कॉस्टिंग के हिसाब से। कॉस्ट शीट का मतलब प्रॉफिट निकलवा के देखेंगे कि किसमें क्या फर्क आ रहा है हमारा लास्ट। इसके बाद आ जाते हैं पीवीआर, जो हमने चैप्टर एक ही किया है। तो पीवीआर वाले में इंपॉर्टेंट क्या है, पीवीआर यानी जो दो ईयर का डाटा गिवन होता है, टू ईयर का डेटा जो गिवन होता है ना, जिसमें कि प्रॉफिट हमारा change in profit, change in sales होता है, लाइक वो वाला, ठीक है। इसके बाद हमारा है डिसीजन मेकिंग, इसके बाद है डिसीजन मेकिंग, जिसका जो चैप्टर है उसके हिसाब से वो पिक कर लेगा। इसके अंदर न्यू प्रोडक्ट बाय और नॉट, हमें न्यू प्रोडक्ट को बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, ये टॉपिक है। तो अगर देखा जाए तो हमारे चैप्टर भी कुछ टोटल इतने ही है, एक रेलेवेंस कॉस्टिंग है उसमें से नहीं पूछा जाता। टोटल हमारे चैप्टर भी इतने ही है, सिलेबस भी इतना ही है और इम्पोर्टेंट भी इतना ही है। तो अगर जिन बच्चों का internal exam है तो उन बच्चों को इसमें से ये टॉपिक करना है, जो प्रीवियस रिकॉर्डिंग लेक्चर मैंने पूरा क्लासेस जो डाला हुआ है फोल्डर में, उस फोल्डर के अंदर सारे चैप्टर्स आपके एम एन अरोड़ा बुक के सारे क्वेश्चंस करा के इलस्ट्रेशन वगैरह जो भी है करवा के ऑलरेडी डाले हुए हैं। तो मेरा बस यही कहना था, internal exam इस तरीके से आपको अटेम्प्ट करना है। मुझे एक नया चैप्टर स्टार्ट करना है, आज नहीं नेक्स्ट क्लास में। कितने बच्चे रेगुलर वाले जो लाइव क्लास में हैं और उनका internal exam है, तो मुझे चैप्टर एक बार बताइए, बताएं एक बार चैप्टर। कोई बच्चा है रेगुलर का?
सौरभ, अंकित, कोई बच्चा है रेगुलर का इसमें? नहीं? चलिए, जो बच्चे रेगुलर वाले देखेंगे बाद में वो समझ जाएं और मैं अलग से वीडियो डाल दूंगा।